हेलो फ्रेंट्स वेलकम टो आवर चैनल कारियर फोकस दोस्तो नेशनल डिफेंस अकेडमिया नावल अकेडमिक जामिशन टू दोजार बीस ओपना हो चुका है 16 जुन दोजार बीस से लास्ट इसका जुलाई दोजार बीस है आज मैं आपको इसके बारे में बताऊंगा कि इस इसका रिजिटेशन कैसे करना है? है इसका रिजिटेशन दो पार्ट स में होगा? पार्ट बटू करना होगा. आइए देखते हैं पार्ट बाठ Bye आठ कैसे करना है? उससे और गिंश करेंगा, सब परकार की, गोव्र्मेट्ट मेट्स से ओना से, छेर्डीन पार्ड विब पर जाना है UPSC online.nic.in इस पर आपको जाके आपको मिलेगा online application for various examination of UPSC, यहाँ पर click करना है, यह click करने के बाद में यह page आजाएगा NDA2 का, यहाँ पर आपको part 1 पर click करना है, part 1 के बाद में यह part 1 instruction page खुल जाएगा, instruction page के बिल्कुल नीचे आजाएगे, यहाँ पर आपको yes पर click करना है, यह page खुल जाएगा दोस्तों, यहाँ पर आपना नाम डाल दीजिया आप, जो भी आपका नाम है, परदीप शर्मा मेंने, उसके बाद में gender में mail डाल दिया है, date of birth, कुछ भी आपका जो date of birth है, वो आप date of birth डाल दीजिये, उसके बाद में father का नाम डालना है आप को, यह father का नाम डाल दिया है, friends, अपनी माता का नाम डाल दीजिये, उसके बाद में आपका nationality Indian, marital status unmarried है, community आपका जो है, वो डाल दीजिये, मैंने ST डाल दिया, यह आपका certificate number आप जो है, वो डाल दीजिये, उसके बाद में आपका minority है, तो minority लिखिए, नहीं तो नहीं ल cloud, उसके बाद में इस सुलक माफ किया गया है, इसका option आपके पास में, तो यह आपके पास में, तो यह आपके पास में, आपके पास में, यह आपके पास में, आपके पास में, आपके पास में, आपके पास में, यह आपके पास में, यह आपका address है, इसमें, इसमें आप कु होनी चाहिए फिर दोबारा से वह email type कर दिया है उसके बाद में आपके पास में अगर कोई दूसरा email है तो यहां पर आप type कर सकते हैं उसके बाद आप continue पर click करेंगे यह page open हो गया है पर आट one हो गया आपका आपके बाद में यहां पर photo identity card आप जो भी upload upload करने वाले हैं वह यहां पर select कर दीजिए card का number जो आप के card का number है वह इसमें डाल दिए आपने कभी examination one के लिए apply किया है तो yes करिए नहीं तो no करिए मैंने no कर दिया है फिर आपका choices fill करना है कौन सा आपको apply करना है one two three के हिसाब से army में no से ना में air force में आप कौन सी उसमें जवाइन करना चाते है नावल academy में तो मैंने चारो option बर दिया है one two three four आपको जो अच्छा लगता है उसके साब से आप फिल अप कर लीजिए इससे पहले कभी computerized pilot selection system में आप गए हैं तो यह yes no करना है यह सिरफ जो पहले apply कर चके उनके लिए है उसके बाद में air force video में आपने कभी apply किया कि नहीं वह करना है सैनिक के school में पड़े हैं तो उसका apply करना yes no इसके बाद में आप किसी officer के army military से related बच्चे हैं तो उसके लिए आपको yes no apply करना है मैंने इस पर no no कर दिया है continue करेंगे तो यहां पर अपना detail आ गया है जो जो detail अपने apply किया है उसके बारे में पूरा details आ गया है इसको preview करके आप इसको update कर सकते हैं अगर यह सही है तो यहां पर यह code डाल यह code डालेंग registration ID और password के साथ में तो जो registration आपके पास में यह number आया है वो आपको email और message दोनों से आ जाएगा को यहां पर आपको डालना है जो date of birth आपने apply किया है वह आपको डालना है code फिल करेंगे उसके submit कर देंगे submit करने के बाद में यह detail तुबारा से हमारी open होगी दोस्तों part 1 हमारा complete हो चुका है part 2 पर हम जाएंगे part 2 के लिए आप फिर से इस page पर आ जाएए यहां पर आपको part 2 दिखेगा part 2 पर click करिए यहां पर अपना registration ID और date of birth डालके यह code डालके entry कर देना है तो यह page आपका open हो जाएगा दोस्तों photo sign और photo identity आपको upload करनी है सबसे पहले photo upload करेंगे यह photo म document सभी चीज़ upload हो गई है यह आपका अगर सही है यह देख लीजिए नीचे इसमें बताया गया है किस तरह आपका photo होना चीए sign होना चीए किस तरह से आपका photo reject हो जाएगा sign reject हो जाएगा इसमें दिखाया गया है आप यह गलती मत करिए इच्छे से photo upload कर दीजिए document upload करके continue click करिए आपका जो pen number है वह आप फिर से डालिए यहाँ पर center select करने के लिए उसके बाद में आपको क्या करना है यहाँ पर आपका center select करना है मैंने delete select कर लिया दोस्तो declaration करनी है उसके बाद declaration नीचे इस पर agree कर देना है agree करने के बाद में हमारा registration complete हो जो गया दोस्त आप अपना application फिर से login करके देख सकते हैं तो यह दोबारा से आप login करोगे तो आपका पूरा आपका details निकल जाएगा इसको आप print कर सकते हैं प्रिंट करना चाते हैं दोस्तों इस तरह से आपको part 1 और part 2 दोनों registration complete हो गया दोस्तों इस तरह से आपको online apply करना है आपको अगर यह वीडियो कोई भी question के लिए नीचे comment box में लिखिए हम उसमें आपके help करना ही खुशिश करेंगे thank you धन्यवाद